Welcome to my channel आज हम अपने इस topic में करेंगे सबसे पहले वर्णों का जोड़ कौन से हमर्ण टू वर्ड्स के हम कर चुकें दुअक्षिरों के शब्द कर चुकें अब यह है तीनक्षिरों के शब्द तीनक्षिरों के शब्द के हमें पहले क पलस और म पलस र यह अलग-अलग वरड़े तपन इनको भी मिलके क्या बन गया तपन अब इसको थोड़ा फास्ली बोलो न मन जनक जनक गगन अलस भवन अब इस से रिलेटेड में आपको कुछ वर्स बताऊंगी जो आपका प्री नो टोप में नो डाउन करने हैं सबसे पहले हैं हवन थ हर इसमें आपकी फोर्मेशन नीट अंड क्लीन होनी चाहिए न रह अलस यक्जा हैं अलस अलस प्रश आधर इसमें आपके पलक्ष वर्स अलस प्र शहर न रहिए थी जो आपको क्लीन होनी तों तो आपका अलस फोर्में आपकी सापकी वर्स न न रहिए उसे न रहिए हा, र, नहर, ना, गर, र, नागर, then उसके बाद the next word है, ज, क, ड, ज, कर, ज, कर, ज, कर, ज, कर, ज, कर, ज, कर, ज, ल, ज, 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 इन शब्ट को आप जितने अच्छे तरीके से बोलेंगे वे लिखेंगे तभी हमें इसकी प्रैक्टिस हो पाएगी अब इसके लिए हमें यह है वे न आप इसमें यह थी आप थोड़ा सा भी पॉस देते हैं थोड़ा सा रुकते हैं तो उसमें आप क्या होगा फर्ड को भूल जाओगे इसलिए थोड़ा इसको स्पीड से फासली बोलना है हवन हवन ठहर ठहर नरम नरम पलक पलक शहर शहर नहर नहर नकर नगर जकर जकर जलन जलन शहद, शहद, असर, असर, लहर, लहर, शरन, शरन, और पकड, पकड, अब इन शब्दों को आप अच्छे से learn and write करेंगे और डेली अपनी का notebook में दो शब्दों के और तीन शब्दों के ये दोनो words आप डेली routine में अपनी notebook में तिखेंगे तभी आपकी अच्छे से practice हो पाएगी, okay student?